अपना बेली का फैट कम करके लिंक का सिकुड़ना आप कम कर सकते हैं उसके लिए बहुत ही अच्छा में एक आपको ड्रिंक बताता हूं आप रोज लेते हैं और उसके साथ साथ जो भी मैं उसके आपको बता रहा हूं वो करते हैं तो डिफिनिटली आपता बेली फैट कम हो जाएगा और लिंक का सिकुड़ना जो आपको लगता है वो भी कम हो ज प्रश्ट में उसलेक ताली साल से अकुला में प्रैक्टिस कर रहा हूं लिंक का सिकुड़ना यह बहुत लोगों को तकलिप देने वाली बीमारी है एक तो क्या मता है कि पॉन वीडियो देखके लोगों को लगता है कि अपना लिंक छोटा है कि लिए कॉमन टालेट में जा आओ कि वहां तो बताएं कि पांच इंच जोना आट इंचोना कुछ लोगों का उमर केसाफक चोड़ा हो जाता है पचैस के बाद में टेस्टोस्तिरोन लेवल कम होता है उसे छोड़ा हो सकता यह पाहरू णिदिसे आपर जादा है ऑन जोघकर होने होगे लिंक बहूं ज्य है चोटा हुआ है और ऐसा रहा तो वैसे भी आपको शेक्स में तकलिफ होती है तो यह आवएडि करना है तो आपको फेट को बन करना पड़ेणा फैट को लॉसका ना पड़ेणा तो इसके बारे में आज आपको जान कर दिने माना हुआ इसके लिए आपको क्या करना है छे साथ एटम आपके पास में जमा पहले करना है और वो रोज अपको लगेंगे नंबर एक आपको लगेंगा ग्रीन टी नंबर दो लगेंगा अध्रक दो तिन तुकड़े ग्रीन टी एक बैक फिर धनिया के बीच नंबर चार पुदिना जो है कि ग्रीन टी जो है वो मेटेबॉलिसम बहुत बढ़ाता है और उससे फैट लॉस अच्छा हो जाता है अध्रक जो है अध्रक अध्रक तो सभी लोग चाय में लेती रहते तो अध्रक के टुकड़े उसको चुरा करके पाड़र करके रखना है ये कैलरी बंद करते है क मतलब पुदिना पुदिने के तीन-चार पत्रे तयार रखो पांच है जीरा जीरा एक चमच छटवा एटम है लेमन नीम्बू और सात्वा है शहत अब इसका करना क्या है आपको गया करना है कि रात को एक कब पानी में एक चमच धनिया और आदा चमच जीरा डालके रखना बाकना है रात को स्भाव में पानी जो हे वोग का वह पानी रूप अच्छा उबालनेका अच्छा उबालना है एक कप में और चान लिए उसमें इस निच्छ निबाओ दालना ह Cheer CoolHaond टोन इसमें प सब आप मिक्स करेंगे तो बहुत ही अच्छा एक drink त्यार हो यह drink आप सुभन सवंक ओग्स को इक लास ऐसा रोज लेते हैं तो डिफिनेटली आपको फैट लॉस करने में बहुत अच्छ मज़त हो जाएगा बहुत ज्यादा फैट जमाया निकल जाएगा और आपका लिंग जो ऐसा लगता है आपको शिकूर गया वह अच्छा दिखने लगएगा इसके साथ साथ आपको अच्छी एक्षरसाइस करना है फैट बन करने के लिए एक्षरसाइज 40-50 मिनिट माप लगने चाहिए दम लगना चाहिए एक्षरसाइज डाइट की उपर मतलब खाने की उपर कंट्रोल जिसमें फ्रूट्स वेजेटेबल्स लेना है अच्छे प्रूटीन लेना है नो स्वीट्स मिठा बन बेकरी आटम बन मतलब बिस्किट्स ह है या ब्रेड वगर यह बेकरी आटम बंद कर देने का है फिर जो जंक फूड़ है पीजा नूल्स बर्गर यह बंद है नीन आपको 6-8 घंटे लेना है और पानी 3-4 लिटर रोज पीने का है अब सब यह आप करते हैं और यह ड्रिंग जो मैंने बताया हो लेते हैं तो सब्सक्राइब करो लाइक करो आपका ख्याल रखेगा बच्चों का ख्याल रखो सब्का ख्याल रखो आपके फैमिली का ख्याल रखों कि बहुत भूँ मिले है थैंक यू वेरी मच